हेलो गाइस, welcome करता हूं आपको the channel the the sunlight पर। और आज हम बात करेंगे, एक डिटेल एनालिसिस लेकर आया हूं, Iran Revolutionary Guard successfully launch military satellite. आपने सुना होगा न्यूज़ में, वैसे तो ये न्यूज़ 22 अप्रैल 2020 की बीबीसी ने पब्लिश की हुई है, लेकिन अगर हम बात करें इस्लाम के बारे, जो ईरान ने जो सैटेलाइट लॉन्च करी है उसकी क्या खासियत है, तो ये सैटेलाइट है जिसका नाम है नूर, और जो ये सैटेलाइट है फोर ट्वेंटी फाइव किलोमीटर अर्थ के लो अर्थ ऑर्बिट में आती है। लो अर्थ ऑर्बिट होता है, अगर ये अर्थ है इसके ऊपर 400 किलोमीटर जाने पर लो अर्थ ऑर्बिट आ जाएगा, और यहाँ पर जो सैटेलाइट लॉन्च होती है उसे हम लो अर्थ ऑर्बिट सैटेलाइट कहते हैं। इसे लॉन्च किया गया क्वासेट लॉन्चर से, और ज़्यादा इसमें कुछ बताया नहीं गया है। देखिए यहाँ पे लिखा भी हुआ है, the success of the launch has not been verified independently, यानी कि कुछ बताया नहीं गया कि कैसे क्या क्या है इसकी खासियत क्या क्या। जैसे होता है ना कि हमारे पास G G S L V mark three ऐसे करके, तो वो सब की इस, इस वाले में नहीं बताया गया कि इसकी कैपेसिटी कितनी है। तो आगे बढ़ते हैं, तो इसमें काफ़ी मतलब खेद जताया, जैसे जताता भी है यूएसए को कि as a country USA ने इस पर सैंक्शंस बहुत लगा रखे हैं, तो वो खेद जताना उसका लाजमी है। और इसने यूएसए ने कहा है कि इसने रेजोल्यूशन तोड़ा है 2015 का एक, तो उसके बारे में ज़्यादा ना बात करते हुए हम एक बात यहाँ पे करते हैं कि ईरान के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्यों जाता है। ईरान ही अकेला ऐसा कंट्री है, 50 मुस्लिम कंट्रीज़ में से जो हैं उसमें से ईरान ही ऐसा कंट्री जिसने खुद अपने अंदर इंडिजिनसली बिल्ड जिसे कहते हैं, प्रोनाउंसिएशन नहीं कर पा रहा हूँ, तो इंडीजी इंडिजिनसली जो बिल्ड किया गया है, ईरान ने खुद इसे अपने कंट्री से भेजा है। ऐसे कोई अगर दूसरी कंट्रीज़ होती हैं जैसे टर्की और पाकिस्तान भी ऐसा कर सकती हैं, लेकिन वो अपने खुद से अपने घर से नहीं भेजा उन्होंने, और दूसरों के घर जाकर बोला कि भाई तू भेज दे। जैसे एज अ टर्की उसने यूरोपियन स्पेस एजेंसी से काफ़ी और दूसरी कंट्रीज से मदद ली है, और वैसे ही पाकिस्तान ने भी चाइना की मदद ली है अपने जितने भी सैटेलाइट मिशंस को ऊपर ऊपर। अब ये मिलिट्री सैटेलाइट क्या पंगा है सर? मिलिट्री सैटेलाइट कुछ नहीं है साहब, मिलिट्री सैटेलाइट ये है कि भैया मेरी मिलिट्री पावरफुल होनी चाहिए, और आ, इसकी वजह से क्या है ना कि अगर मिलिट्री आपकी पावरफुल होगी तो आज के ज़माने में ऐसा नहीं है कि आपके टैंक हो ये सब कुछ हो इससे पावरफुल हो जाएगी। जैसे आपने परमाणु मूवी देखी होगी ना, अगर देखी है, अगर नहीं देखी तो देख लीजिएगा। वैसे मैं आपको वैसे ही बता देता हूँ कि उसमें ऐसा है कि वो सैटेलाइट से देख लेता है कि क्या मूवमेंट चल रही है उस कंट्री के अंदर, या अपने बॉर्डर्स के अंदर क्या क्या मूवमेंट चल रही है। मतलब आपको हर एक आपकी जो घड़ी के अंदर टाइम चल रहा होगा ना वो भी बता देगा। तो ऐसी सैटेलाइट्स आजकल, अब वैसे तो पहले से बीस साल पहले आ गए, तो आजकल तो कितनी एडवांस हो गए होंगी ये आप सोच सकते हैं। और इंडिया ने जैसे एक नाविक सैटेलाइट जो कि बिल्कुल इंडिया के हर एक मतलब five five seven thirty centimetre के डिस्टेंस को ही बता देगा कि यहाँ पे क्या थर्टी सेंटीमीटर में समझ रहे हैं ना कि इतना ही जितना एक स्केल होता है उतना डिस्टेंस को भी इतने ऊपर से बता देगा कि यहाँ पे कौन दो दो आदमी है, मतलब कोई डिस्टिंक्टली बता सकता है। तो ये सैटेलाइट की बहुत ज़्यादा खास बात हो जाती है। हम सोचते हैं कि कि सैटेलाइट ही तो लॉन्च किया, लेकिन बहुत खास बात बन जाती है अपने आप में। तो ये बहुत ज़्यादा एज अ कंट्री जिसके ऊपर इतने सैंक्शंस लगे हुए हैं, तो हम तारीफ़ करनी चाहिए इंडिया को भी, मतलब as a citizen of India हमें सबको बिल्कुल तारीफ़ करनी चाहिए ईरान की। मतलब इतने कठिन कठिन सिचुएशन में भी, इतने हार्ड सिचुएशन से भी, जहाँ कोरोना वायरस एक तरफ है, जहाँ यूएस के सैंक्शन एक तरफ हैं, और जहाँ पे कोई उसका एक दोस्त नहीं है, सब लोग मतलब उसके साथ ट्रेड उसका कट चुका है। इंडिया जितना अच्छा उसका ऑयल इंपोर्टर था वो भी उसने काट दिए। तो ये सब कुछ होने के बाद भी अगर ईरान ऐसा कर सकता है तो it is an inspiration also. और हम जानते हैं कि हम एज अ कंट्री हमने काफ़ी बार न्यूज़ में सुना है कि कितनी मुश्किल होती है काफ़ी चीज़ों को स्पेस में पहुँचाना। It is not a thing that can be done in eating something, it is not that particular thing, it is not that easy, uh, it is simple but not easy. So आगे बढ़ता हूँ। तो यहाँ पे यूएस ने तो यहाँ पे काफ़ी कुछ कहा है कि इसने रेजोल्यूशन तोड़ा है, तो वो सब बात ना करते हुए इसने जो पचास कंट्रीज़ में आपको दिखा देता हूँ अभी। आ, देखिए विकीपीडिया का ये जो आर्टिकल है इसमें लिखा भी हुआ है, only twelve countries, only twelve countries are listed below USSR, USA, France, Japan, China, UK, India, Russia, Ukraine, Israel, Iran and North Korea, and one regional organization, the European Space Agency ESA, has has have independently launched satellites on their own indigenously developed launch vehicles. अपने खुद के घर बनाए हुए, ना कि दूसरे का, है ना। ये जो मेड इन इंडिया समझते हैं ना, अपने घर का बना हुआ उससे बेचा गया है। तो ये बारह ऐसे तो बहुत सारे हैं, लेकिन बारह वैसे हैं जिन्होंने अपने घर से बनाया। तो उसमें अगर ईरान का नाम यहाँ पे शामिल हो जाता है तो इससे बड़ी बात क्या है एज अ कंट्री जिसके ऊपर इतना सब कुछ है। तो ईरान ऐसा क्या है, ईरान ने देखिए दो हज़ार नौ में भी कोशिश की थी, है ना, इसने सब कुछ, लेकिन वहाँ पर ये उस टाइम उस टाइम ये सक्सेसफुल नहीं हो पाया था। तो इसकी वजह से उसने कहा भी था कि अपनी कंट्रीज़ को कि जो बाकी कंट्रीज़ थी, मुस्लिम कंट्रीज़ थी, कि हम तुम्हारी मदद करेंगे, हम आपको आई स्किल डेवलप करने में मदद करेंगे। तो लेकिन उसके बाद यूएस के सैंक्शन लग जाते हैं और सब कुछ होता है। तो अभी भी ईरान ये सोचेगा कि वो मदद करे जो बाकी फिफ्टी कंट्रीज़ हैं, मुस्लिम कंट्रीज़ हैं। आपको मैप में अभी ये दिखा देता हूँ। तो यहाँ ईरान आपने मैं दिखा देता हूँ, ईरान यहाँ पे होगा, ईरान यहाँ पे होगा कहीं। और यहाँ पे देखिए पाकिस्तानी मदद लेता है, यहाँ पे टर्की मदद लेता है। तो मैं इसको गूगल मैप्स में वापस दिखा देता हूँ, रुक जाइए। तो यहाँ पे ईरान यहाँ पर है। और अब अगर ईरान ने ऐसा कुछ कर दिया है तो अब साउथ साउथ अरेबिया भी सोचेगा, क्योंकि देखिए मिलिट्री इंटेंशन अब अपनी कंट्रीज़ का कि भाई मेरी मिलिट्री क्यों पीछे रही, तो अपनी मिलिट्री का इंटेंशन की वजह से साउथ साउथ अरेबिया भी तो कहेगा कि मेरे घर में भी दिया जलना चाहिए, अगर इसके घर में दिया जल चुका है तो मेरे घर में भी तो दिया जलना चाहिए कि नहीं जलना चाहिए, तो ये भी कहेगा। तो ये भी अपनी सैटेलाइट लॉन्च करने की कोशिश करेगा, तो एक इंस्टेबिलिटी भी आ सकती है। और यही सब कुछ इम्पैक्ट यहाँ पे होने वाला है। अब इस जो गल्फ रीजन है ये सब में इम्पैक्ट हो सकता है इसका कि ईरान एज अ कंट्री ने किया तो हम भी कर सकते हैं। तो यही आ, लेकिन काफ़ी इंस्पिरेशनल है कि ईरान ऐसे कंट्री कर सकता है। Thank thank you कहना चाहता हूँ और एंड करना चाहता हूँ इस चीज़ से कि जैसे टर्की यहाँ पे यूरोप की हेल्प लेता है, पाकिस्तान यहाँ पे चाइना की हेल्प लेता है, अगर आप खुद से कर सक अगर आप चाहते हैं तो आप खुद से भी वो चीज़ कर सकते हैं। तो ये मोरल ऑफ द स्टोरी भी इससे कुछ अच्छा बन सकता है ना। तो यही था एंड ऑफ द एनालिसिस. अगर आप को ये पसंद आया है, अगर आपको ये एनालिसिस पसंद आया तो प्लीज़ इसके लाइक करिएगा, बिल्कुल अच्छे नाम से लिख देता हूँ, लाइक करिएगा ना इसे, प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स को, अपने रिलेटिव्स को, जहाँ भी ये इन्फॉर्मेशन आपको लगता है कि पहुँचानी सही रहेगी वहाँ पे शेयर करिएगा और सब्सक्राइब जरूर कर देगा। देख लेते हैं तो अगर नए आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकन को जो घंटा बजाते हैं ना, पूजा पाठ अगर करते हैं या फिर कहीं जाते हैं, घंटी बजाते हैं ना, तो वैसी घंटी बजा दीजिएगा। नहीं भी पूजा पाठ करते तो आज मेरी वाली जो ये मेरे चैनल की घंटी है उसको बजा दीजिएगा। Thank you and have a nice day, क्योंकि मैं ऐसी वीडियोज़ आपके लिए लेकर आता हूँ। लाइक जरूर कर दीजिएगा क्योंकि मेरे को अप्रिशिएशन का एक मिल जाता है। और आखिरी बात, डाउट्स अगर कुछ आता है तो कमेंट कर, कर दीजिएगा नीचे, तो मैं उसको हैंडल कर लूँगा। तो अभी शायद से मैं एक चीज़ भूल गया हूँ, और वो चीज़ है कि मैंने आपको कोई फ़ोटो नहीं दिखाई कि कैसे लॉन्च किया, तो वो भी दिखा देता हूँ आपको। लॉन्च की भी फ़ोटोज़ भी आपको दिखा देता हूँ। देखिए तो, तो देखिए यहाँ पे जो कासिद का लुक है ये है कासिद, और, और भी फ़ोटोज़ देख लीजिए जहाँ से लॉन्च किया गया, ये देखिए ईरान टेस्ट सैटेलाइट रॉकेट, ये सब कुछ है। तो यही है, this is the end of the analysis. Thank you and have a nice day ahead.